उनके संगीत के बारे में पंडित भीम सेंजोशी जी एक बात कहते हैं कि जिसने पंचम को नहीं सुना वो उसने किसी को नहीं सुना इसलिए हर शास्त्रिय गायक को पंचम को सुनना चाहिए ये उनके वर्ड्स हैं क्योंकि एक बार एक प्रेस रिपोर्टर पंडित भीम सेंजोशी जी के घर के बाहर से निकल रहा था और उस वक्त उनके घर से अचानक किशोर दा की गाने कुछ तो लोग कहेंगे डोगों का काम है कहना तो बड़ा हैरान हुआ कि एक क्लासिकल सिंगर इतने बड़े हमारे देश के उनके घर से ये फिल्मी गाने की आवाज कैसे आ रही है तो पहुँचे तो देखा बड़े मज़े से पंडित भीम सेंजोशी इस गीत को सुन रहे थे अनुबलत सर आप ये फिल्मी गाने सुन रहे हैं कहते भई ये किशोर कुमार ने गाया है और पंचम ने इसका संगीत दिया है पंचम को सुनना हर शास्त्री गाय के लिए बहुत ज़रूरी है देखो कितनी खुवसूरती है खमाज में ये गाना कंपोस किया और बड़े आराम से इसे राग कलावती में ले गए और फिर वापिस खमाज में आ गए ये लहर जो है ये अच्छे अच्छे क्लासिकल सिंगर नहीं कर पाते और किशोर कुमार जो की सीखे नहीं थे अगर सीखे होते तो आज हम क्लासिकल सिंगर्स की रोज़ी रोजी पर लात मार चुके होते तो किशोर्दा जिन्होंने सीखा नहीं मगर उसके बावजूद भी लगता है जैसे भगवान ने खुद अपने पास बैठा कर उन्हें एक-एक सुर का ग्यान दिया और तब धरती पर भेजा परफेक्ट किशोर कुमार तो आईए वही गीत फिल्म अमर प्रेम से कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना पंचम का संगीत आनन्द बक्षी का गीत और राजेश खन्ना को खिराजय अप्रीदत इस गीत के जरीए हम पेश कर रहे हैं और पेश करने के लिए मंचपन है हमारे धीपक वर्मा डेली तालियों के लिए शुक्रिया कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना छोड़ों बेकार की बातों में कहीं बीत न जाए रेना कुछ तो लोग कहेंगे कुछ रीत जगत की ऐसी है हर एक सुबों की शाम हुई कुछ रीत जगत की ऐसी है हर एक सुबों की शाम दोई तू कौन हल तेरा नाम है क्या सेता भी यहां बदनाम हुई फिर क्यों संसार की बातों से ठीक गए तेरे नैना कुछ तो लोग कहेंगे दोगों का काम है कहना छोड़ों बेकार की बातों में कहीं बीत न जाए रहना मुझ तो लोग कहेंगे हम को जो ताने देते हैं हम को जो ताने देते हैं हम को जो ताने देते हैं इन गलियों में ये सच है जूठी बात नहीं तुम बोलो ये सच है ना पुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना छोड़ों बेकार की बातों में कहीं बीत न जाए रहना मुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना लोग्त आर रहना लोगों